जॉश हेजलवुड, किसने किसने अपने टीम में जोश जॉश हेजलवुड को रखा था आखिरी मैच में जो हुआ था ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के बीच में टी ट्वेंटी I? हमने कहा था आप अपने टीम में रखिए और उनको कप्तानी का ऑप्शन भी बताया था। आपने रखा होगा तो आपको बहुत ढेर सारे पॉइंट्स मिले होंगे, नहीं रखा तो कोई बात नहीं। इस मैच की बात करते हैं और इसमें भी कुछ आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे। अगर आप उनको फॉलो करते हैं तो होपफुली आप बेहतर फैंटेसी गेमिंग खेल पाएंगे। तो ये मैच कौन सा है? जी हाँ, मैच पाकिस्तान बनाम वेस्ट इंडीज। ये रीस्केड्यूल का रीस्केड्यूल्ड मैच है, मतलब आ, वापस से ये लोग पहले पहले टी ट्वेंटी खेल चुके हैं, वापस से खेलने के लिए ODI आए हैं। बीच में बहुत लंबा ब्रेक था इस सीरीज का। बहरहाल ये सीरीज की बात करते हैं तो पहला ODI 8 जून को शाम को साढ़े चार बजे खेला जाएगा। साढ़े चार बजे जो है मैच शुरू होगा। चार बजे आपको टॉस का टाइम देखना है। जी हाँ, अगर आप उतना फॉलो नहीं करना चाहते तो आप सिंपली हमारा ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे Fantasy Gully के नाम से, उसको डाउनलोड कर लीजिए और आपको चार बज के दो या तीन मिनट के अंदर जो है ना नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि फाइनल टीम स्क्वाड अपडेट आ चुकी है। आप प्लीज अपने स्क्वाड में उसके हिसाब से चेंजेस कर लें ताकि कोई और ऐसा खिलाड़ी ना रह जाए जो उस दिन ना खेल रहा हो। जैसा कि हम कहते हैं हमेशा कि your one stop fantasy gaming destination, ये क्यों है? क्योंकि आपको सारे डेटा पॉइंट्स एक ही जगह मिल जाते हैं Fantasy Gully पे, और कहीं जाने की आपको जरूरत नहीं है। Player battle, team head to head, दोनों टीम के probable 11 head to head के प्लेयर्स के बीच में investment strategy, captaincy, vice captaincy pick, सब कुछ आपको एक ही जगह मिल जाता है, आपका एक ही डेस्टिनेशन है। ये सारे स्टैट्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं Fantasy Gully ऐप पे भी, और इससे ज़्यादा आपको चाहिए तो आपको, हालांकि सेम ही है, आपको ऐप के अलावा वेबसाइट पे भी मिल जाएगी। आप fantasy gully डॉट कॉम पे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। बहरहाल ये सब यूज़ करके हमने आपके लिए टॉप फैंटेसी पिक्स निकाले हैं, चार टॉप फैंटेसी पिक्स। लास्ट जो ऑस्ट्रेलिया श्रीलंका का मैच हुआ था वहां पे हमारे चारों जो टॉप के फैंटेसी पिक्स थे काफी अच्छा प्रदर्शन दिखाया उन्होंने। यहाँ पे टॉप फैंटेसी पिक्स में पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम, ऑफ कोर्स उनको तो कौन ही नहीं लेना चाहेगा। उनके साथ शाहीन अफरीदी, शाहीन शाह अफरीदी, वो अगर बॉलिंग मतलब उनके हाथ में लग गई पहले बॉलिंग और थोड़ी स्विंग मिल गई तो भाई खत्म, खेल खत्म वहीं पे। और वेस्ट इंडीज का शे होप और अकील हुसैन, ये दो आपके प्लेयर वेस्ट इंडीज की तरफ से टॉप फैंटेसी पिक्स में आते हैं। बहरहाल इतने से तो आपका शायद कुछ होने वाला नहीं है, कुछ होने जाने वाला है नहीं। आपको चार प्लेयर से क्या ही होगा, आपको चाहिए होगी पूरी playing 11, player battles, captaincy, vice captaincy pick, सब मिलेगा मिलेगा। थोड़ा धैर्य रखिए, पूरे वीडियो को अंत तक जरूर देखिए पूरा डिटेल्स जानने के लिए। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। वो लाल बटन जो है ना सब्सक्राइब का, उसको दबा दीजिए, उसको ग्रे कर दीजिएगा, उसको मत भूलिए। और हाँ, जाते जाते नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दीजिएगा। चलिए आगे की हम सारी बातें करेंगे लेकिन इंट्रो के बाद।
नमस्कार दोस्तों, मैं रौनक कुमार केडिया एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं Fantasy Gully के इस ब्रांड न्यू वीडियो में, जहां पे आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान बनाम वेस्ट इंडीज की। जी हाँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है आ, क्योंकि ये एक एक फ्लो में जा रहा था टी ट्वेंटी सीरीज, लेकिन अब ये ODI जो है बहुत लंबे अंतराल के बाद वापस से आ, खेल रहे हैं। वेन्यू भी चेंज हो गया है। वेन्यू देखिए, अब वेन्यू की जब बात कर ही रहे तो पहले वेन्यू की ही बात कर लेते हैं। वेन्यू का यानी पिच एंड कंडीशंस, वेन्यू है Multan Stadium, पिच जो है बैटिंग सेकंड। अब बैटिंग सेकंड क्यों बोल रहे हैं? पिछले पांच मुकाबलों में चार मुकाबले जो है चेजिंग करती हुई टीम जीती है, इसलिए हम कह रहे हैं बैटिंग सेकंड, यानी कि जो टीम अगर टॉस जीतने के बाद बैटिंग सेकंड करती है उनके चांसेस ज्यादा हो जाते हैं जीतने के। इसीलिए जो टीम सेकंड बैटिंग करेगी उसके आप छह या सात प्लेयर अपने टीम में रख लें। जी हाँ, उसके ही आप छह या सात प्लेयर अपने टीम में रख लें। वेदर कंडीशंस चौवालीस डिग्री है सेल्सियस, लेकिन गर्मी के अलावा वहां पे उतनी ह्यूमिडिटी नहीं है, तो ड्यू आने के चांसेस बहुत कम है। 14 डिग्री है मात्र, तो ड्यू शायद ही आपको दिखाई दे, इसलिए बैटिंग सेकंड तो है, लेकिन बैटिंग फर्स्ट में भी उतना शायद डिफरेंस ना हो। लेकिन हाँ, फिर भी देखना पड़ेगा कौन सी टीम टॉस जीतती है, बहुत इंपैक्ट पड़ने वाला उसका। बैटिंग रिकॉर्ड अगर फर्स्ट इनिंग्स की बताए लास्ट के पांच दस मैचेस, पांच मैचेस में तो 225 की एवरेज, ज्यादा ज्यादा हाई स्कोरिंग एनकाउंटर होने के चांसेस कम है। 250 के आसपास का एक स्कोर सेफ स्कोर माना जा सकता है इस इस पिच पे, तो उसी के हिसाब से आप अपनी टीम बनाएं। हालांकि स्ट्रैटेजी हम आपको बताएंगे, लेकिन आप ज्यादा रिस्क ना लें। चलिए बात करते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड की कैसे है। पाकिस्तान 60 मुकाबले जीती और वेस्ट इंडीज का थोड़ा पलड़ा भारी इकहत्तर का। लास्ट के पांच में पाकिस्तान जो है तीन मुकाबले जीती और वेस्ट इंडीज दो मुकाबले जीती आपस में जब खेले। लेकिन लेकिन पाकिस्तान में जब मैचेस हुए इन, इनके इनके बीच में, पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के बीच में, पाकिस्तान में स्पेसिफिकली जब मैचेस हुए हैं तो पाकिस्तान 11 मैचेस जीती और वेस्ट इंडीज 14 मैच। वेस्ट इंडीज का वहां पलड़ा थोड़ा भारी है। और लास्ट जो पांच मैचेस हुए पाकिस्तान में कंप्लीट, उसमें पाकिस्तान चार मैचेस जीती, वेस्ट इंडीज मात्र एक, तो वहां पे पाकिस्तान का पलड़ा थोड़ा भारी है। ऐसे एक एक सिनेरियो में पाकिस्तान का पलड़ा भारी लगता है, एक सिनेरियो में वेस्ट इंडीज का पलड़ा भारी लगता है, दोनों आपस में you know tussle कर रहे हैं, तो इसलिए कौन जीतेगा कौन हारेगा वो थोड़ा बताना अभी फिलहाल मुश्किल है। लेकिन इंटरेस्टिंग मैच होगा और इंटरेस्टिंग मैच से भी ज्यादा आपको क्या किस चीज पे इंपैक्ट है कि आपकी फैंटेसी 11 कैसी होनी चाहिए। लेकिन फैंटेसी 11 डिस्कस करने से पहले प्रोबेबल 11 डिस्कस कर लेते हैं। हाँ, उससे भी पहले एक और बात, एक और बात कि अभी जो है वेस्ट इंडीज फिलहाल ही में नीदरलैंड से खेल के आई, तो वहां पे जीती वो आउट स्टेशन में, मतलब यानी कि आप कह सकते हैं विदेशी जमीन पे तीन मैच जीत के आई, लेकिन उससे पहले ग्यारह लगातार विदेशी जमीन पे हारते हुए आई। और पाकिस्तान के पांच मैच में से दो मैच वैसे हुए रहे, दो मैच जीती तीन मैच हारी। तो दोनों टीम में अगर देखें तो उतना कुछ खास फॉर्म लेके नहीं आ रही है, खासतौर से ODI फॉर्मेट में, इसीलिए मैच थोड़ा इंटरेस्टिंग होने का चांसेस है। दोनों टीम आपस में टकराएंगी, वैसे काफी खेलती हैं एक दूसरे के बीच में, अब देखना होगा कि कैसा ये मैच होता है। बहरहाल चलते हैं अब प्रोबेबल 11 की तरफ। दोनों टीमों के पिच के प्रोबेबल 11 ऐसी है। पाकिस्तान के साथ स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान जो है फ़खर जमान, इमामुल हक और बाबर आजम, इन तीनों में तो आपको कोई भी शंका नहीं होनी चाहिए। टॉप थ्री इनके ऐसे फिक्स्ड हैं, मतलब स्टैंप लगा हुआ है, इनमें तो कोई आपको दोहराई होनी नहीं चाहिए। मोहम्मद रिजवान मोहम्मद रिजवान जो है यहाँ पे आपके एक थोड़े फ्लोटर हो सकते हैं। इनफैक्ट मोहम्मद रिजवान, शादाब खान, इफ्तिकार अहमद, खुशदिल शाह, ये चारों जो है ना टॉप थ्री के बाद कैसी सिचुएशन रहती है उस पर डिपेंडेंट रहेगा। अगर जल्दी विकेट गिर जाते तो मे बी मोहम्मद रिजवान ही आए, अगर जल्दी विकेट नहीं गिरती है तो मे बी खुशदिल शाह या इफ्तिकार अहमद को प्रमोट कर दिया जाए, तो उस हिसाब से ये लोग खेल सकते हैं। थोड़ा फ्लोटिंग लाइनअप है। और हाँ, शादाब खान के जगह एक और ऑप्शन यहाँ पे है इनके पास। आप देखें तो मोहम्मद नवा सॉरी मोहम्मद नवाजी, आपको यहाँ पे मोहम्मद हैरिस मोहम्मद हैरिस जो है इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड है उनके, तीन मैच में 20, 75 और 38। तो अगर मोहम्मद हैरिस को यहाँ पे जगह मिल सकती है शादाब खान के जगह, बस ये एक इंटरचेंज हो सकता है। लेकिन बस वही कि मोहम्मद हैरिस बॉलिंग नहीं करते, शादाब खान आपको बॉलिंग ऑप्शन भी प्रोवाइड करते हैं, तो ये एक फैक्टर शादाब खान के पर्सपेक्टिव में जा सकता है। लेकिन मोहम्मद हैरिस जो है ना वो एक अच्छे बल्लेबाज है। अब पाकिस्तान को सोचना होगा कि बल्लेबाजी स्ट्रांग चाहिए ज़्यादा कि गेंदबाजी थोड़ी फ्लेक्सिबल होनी चाहिए, तो उस हिसाब से सोच सकते हैं। लेकिन फिलहाल शादाब खान, इफ्तिखार अहमद और खुशदिल शाह के बाद जो टॉप जो चार प्रॉपर बॉलर्स हैं, मोहम्मद वसीम, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ और जाहिद महमूद, ये चार इनके प्रॉपर बॉलर्स यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे लेकिन एक और चेंज हो सकता है, शाहनवाज दहानी एक बॉलर है, वो आ सकते हैं यहाँ पे किसी एक बॉलर के जगह। और वो उनका रिकॉर्ड मैं बताऊं, लास्ट पाँच पाँच मैच में दो, पाँच, तीन और तीन, ऐसे मतलब तीन थ्री प्लस विकेट्स हॉल है, एक पाँच विकेट हॉल है और एक में दो, सिर्फ एक बार विकेटलेस रहे। तो शाहनवाज दहानी जो है एक किसी बॉलर के अगेंस्ट आ सकते हैं, तो वो पाकिस्तान देखना चाहेगी। इसलिए हम कह रहे हैं कि आप हमारा ऐप जो है डाउनलोड कर लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा तो जो फाइनल स्क्वाड उनकी आएगी वो आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वैसे हम अपडेट आपको देते रहेंगे नोटिफिकेशन के थ्रू। चलिए बात करते हैं, तो पाकिस्तान की इलेवन ऐसी दिख सकती है, इसमें कोई वैसा चेंजेस होने नहीं चाहिए। इसके अलावा आपको आ, क्या मिल सकता है वेस्ट इंडीज के 11 से, वो देखते हैं। वेस्ट इंडीज के 11 में अगर आप देखें यहाँ पे तो Shai Hope, Shamarh Brooks, Nkrumah Bonner, Nicholas Pooran, Brandon King, Kyle Mayers, ये जो टॉप सिक्स है ना बहुत फ्लेक्सिबल। जैसे पाकिस्तान का टॉप थ्री फिक्स है, लेकिन इनका टॉप सिक्स पूरा फ्लेक्सिबल है। सिर्फ शे होप फिक्स्ड है, लेकिन आपको याद होगा पिछला जो मैच खेले थे नेदरलैंड्स के खिलाफ, उसमें काइल मेयर्स जो है ऊपर आ गए थे बैटिंग करने, तो ये इनका फ्लक्चुएटिंग चलते रहता है। तो काइल मेयर्स यहाँ पे ऊपर आ सकते हैं, एनकुमरा बॉनर जो है वो आ, फिर नंबर तीन पे, या फिर शमार ब्रुक नंबर तीन पे, निकलस पूरन नंबर चार पे, ऐसे इनका फ्लेक्सिबल बैटिंग ऑर्डर है। डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन ये लोग खिला सकते हैं। फिलहाल जो हमें लग रही है कि ऐसी प्रोबेबल दिख सकती है, उसके हिसाब से Shai Hope, Shamarh Brooks, Nkrumah Bonner, Nicholas Pooran, Brandon King, Kyle Mayers, Keacy Carty, Alzarri Joseph, Akeal Hosein, Anderson Phillip और हेडन वॉल्श। ये हमें लग रहा है कि प्रोबेबल 11 ऐसी दिख सकती है, लेकिन कुछ चेंजेस इनमें भी पॉसिबल है। आप यहाँ देखें किसी कार्टे जो है ना, इस इनके जगह हो सकता है रॉबमन पावल को जगह मिल जाए।
रॉबन पावेल काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे आईपीएल में और उनके बाद जो है यहाँ पे किसी कार्टी को मौका दिया गया पिछले सीरीज में, हो सकता है उनके जगह केसी कार्टी के जगह रोवमैन पॉवेल को इस सीरीज में मौका मिल जाए। और एक और एक है एंडरसन फिलिप के जगह हो सकता है शर्मन लिविस जो है ना वो आ जाए इस टीम में, क्योंकि शर्मन लिविस का मैं रिकॉर्ड बताऊं, लास्ट पांच मैच में एक बार भी विकेटलेस नहीं रहे हैं और पांच मैच में इन्होंने तीन बार टू प्लस विकेट्स हॉल लिए हैं। तो एंडरसन फिलिप जो उतना कुछ खास नहीं कर रहे, एक विकेट एक विकेट जीरो दो दो ऐसे इनका है, उनका है तीन विकेट दो विकेट दो विकेट एक विकेट एक विकेट। लास्ट तीन मैच में वो सात तीन, सात विकेट लिए, लास्ट तीन मैच में सात विकेट लिए हैं। तो एंडरसन फिलिप के जगह हो सकता है कि थोड़ा और, और वो थोड़ा पेस भी उनका ज़्यादा है इनसे एंडरसन फिलिप से, तो हो सकता है वो पेस जो पाकिस्तान में बहुत काम आती है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एंडरसन फिलिप के जगह ट्राई आउट कर सकते हैं शर्मन लुइस को। ये थी इन दोनों टीम की playing 11, probable playing 11। Playing 11 तो डिसाइड होगी कल टॉस के बाद, हालांकि अभी तक का ये हमें लग रहा है कि ये स्क्वाड हो सकती है। इसी के ब, इसी के मतलब ये जो हमने सोचा है, अनुमान लगाया, उसी के बलबूते पे रिकॉर्ड, स्टैट्स, वेन्यू पे कैसे स्टैट्स सब मिला के आपके लिए एक फैंटेसी 11 भी बनाई है। वो फैंटेसी 11 दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले उससे पहले क्या करना आपको, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए यार। लाइक आप अगर नहीं करेंगे तो हमको मोटिवेशन थोड़ी कम मिलती है। आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमें मोटिवेशन मिलती रहेगी। इसी के साथ चलते हैं हम अपने फैंटेसी 11 की तरफ कि फैंटेसी 11 कैसी दिख सकती है हमारी। आपकी फैंटेसी 11 है। विकेट कीपर्स में मोहम्मद रिजवान, शे होप, ये जो है आपके दो विकेट कीपर्स। हाँ, यहाँ पे आप एक चेंज कर सकते हैं, मोहम्मद रिजवान के जगह अगर आप चाहें मोहम्मद रिजवान को हटा के यहाँ पे बैटर्स में आप चाहें तो यहाँ पे इमामुल हक को रख रख सकते हैं। यहाँ पे पांच बैटर्स आप ट्राई आउट कर सकते हैं, एक एक ही विकेट कीपर शे होप के नाम पे। बाकी मोहम्मद रिजवान को हटा के आप इमामुल हक वो ट्राई आउट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे रखा हुआ है क्योंकि अमूमन विकेट कीपर्स से थोड़ा सेफ रहते हैं इस पर्सपेक्टिव में कि विकेट कीपिंग के 20-30 और खासतौर से ODI में क्योंकि 50 ओवर होंगे तो दो तीन कैचेस, एक आध स्टंपिंग हो गई तो 30 40 50 पॉइंट फिक्स्ड रहते हैं, इसलिए हमने इनको सेफ साइड में रखा हुआ है। लेकिन आप चाहें तो यहाँ पे मोहम्मद रिजवान को हटा के बैटर्स में इमामुल हक को आप ट्राई आउट कर सकते हैं। काफी अच्छे तगड़े फॉर्म में चल रहे हैं, पिछले पांच मैच में दो सेंचुरी भी है उनकी, जैसा मैंने आपको दिखाया यहाँ पे आप देखिए इमामुल हक के लास्ट पांच मैच में 89, 106, मतलब 89 है, 106 है, 103 है, 56, ऐसे इनके रिकॉर्ड है लास्ट के पांच मैचेस में। तो आप इमामुल हक को शायद आप अपनी टीम से मिस आउट नहीं करना चाहेंगे, तो इसलिए अगर आप चाहें तो यहाँ पे विकेट कीपर्स में मोहम्मद रिजवान को हटा दीजिए, शे होप को सिर्फ रखिए एक विकेट कीपर, क्योंकि मिनिमम क्राइटेरिया एक विकेट कीपर का रहता है, तो आप शे होप को यहाँ पे ट्राई आउट कीजिए। मोहम्मद रिजवान को हटा के यहाँ पे इमामुल हक को आप ट्राई आउट कर सकते हैं, तो वहाँ पे आपको एक बैटर की और बेनिफिट मिल जाती है और वो टॉप थ्री में भी आएंगे। मोहम्मद रिजवान फ्लोटर है शायद वो नंबर पाँच पे आ जाए, नंबर छः पे आ जाए, कोई उनका मतलब वो फिक्स पोजीशन नहीं है। बैटर्स में Babar Azam, Brandon King, Shamarh Brooks और फ़खर जमान, ये आपके चार बैटर्स हो गए। अब बाबर आजम के बारे में तो क्या ही कहे भाई साहब, वो तो अलग ही लेवल, ब्रैंडन सॉरी क्या बोलते हैं, डॉन ब्रैडमैन लेवल के फॉर्म पे चल रहे हैं। लास्ट के पांच इनिंग्स में उन्होंने तीन सेंचुरीज जरी है, आ, मतलब और एक में तो फिफ्टी फिफ्टी प्लस भी है, मतलब लास्ट के चार में चारों में फिफ्टी प्लस है, तीन सेंचुरीज ऐसे है। और वेस्ट इंडीज के खिलाफ लास्ट पांच मैच में दो सेंचुरीज लगाई है। इस वेन्यू पे दो मैच खेले, दोनों में 50 प्लस स्कोर है इनके। तो बाबर आजम को तो आप आंख बंद करके अपनी टीम में रख लीजिए, रख ही लीजिए और लॉक कर दीजिए उनको। ब्रैंडन किंग लास्ट तीन इनिंग्स में दो बार 50 प्लस स्कोर किया है, एक बार 91, एक बार 58। ब्रैंडन किंग भी काफी अच्छे फॉर्म में। Shamarh Brooks, Shamarh Brooks last पांच इनिंग्स में जो है तीन बार 40 प्लस है, एक सेंचुरी भी है और एक 50 प्लस सिक्स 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 का स्कोर भी है। तो आप शमार ब्रुक्स को भी टीम में अपने ट्राई आउट कर सकते हैं। फखर जमान, फखर जमान की मैं लास्ट पांच इनिंग्स बताऊं तो तीन जो है forty plus, forty five plus score है, उसमें एक में 95 भी और एक में 67 भी है। तो आप फखर जमान को भी अपनी टीम से मिस आउट शायद ही करना चाहेंगे। और सिर्फ एक जो मैच खेले इस वेन्यू पे फखर जमान, उसमें 95 बनाया था, तो ये वेन्यू भी फखर जमान को काफ़ी पसंद है। जैसा कि हम बताते हैं आपको हर बार कि हम टीम सिर्फ पास्ट फॉर्म पे नहीं रखते, हमारे पास दो तीन क्राइटेरियाज है। क्राइटेरियाज क्या क्या है? पास्ट पाँच पाँच छः मैचेस इस फॉर्मेट में कैसा फॉर्म था, उसके अलावा इस वेन्यू पे कैसे रिकॉर्ड है, उसके बाद इस पर्टिकुलर ओपोनेंट के अगेंस्ट कैसे रिकॉर्ड है, ये दो तीन तीन चार फैक्टर हम रखते हैं, उसके बाद ही आपके लिए टीम बनाई जाती है। ऐसे ही नहीं तुक्का मार दिया, इस पर क्लिक कर दिया, उस पर क्लिक कर दिया। ये सब के रिकॉर्ड इस वेन्यू पे तो अच्छे हैं ही, वेस्ट इंडीज के खिलाफ, वेस्ट इंडीज के प्लेयर के पाकिस्तान के खिलाफ अच्छे हैं और पाकिस्तान के प्लेयर के खिलाफ वेस्ट इंडीज के पाकिस्तान के प्लेयर के लिए वेस्ट इंडीज के खिलाफ अच्छे रिकॉर्ड्स हैं। तो इसीलिए आपको ऐसे हम ऑप्शंस दे रहे हैं ताकि आप सोच सके कि जिसके चलने के चांसेस सबसे ज़्यादा हो। हालांकि हो सकता है कि इनके अलावा भी कोई चल जाए, लेकिन जिसके बेस्ट पॉसिबल चांसेस है ना, हम उस पर डिपेंड कर रहे हैं। ऑलराउंडर्स में काइल मेयर्स और शादाब खान। अब काइल मेयर्स कहाँ बैटिंग करने आएंगे किसी को नहीं पता। लास्ट मैच में जो खेले थे वो उसमें ओपनिंग आ गए थे बैटिंग करने के लिए और अच्छा स्कोर भी कर दिया था, मतलब सेंचुरी भी मार दिया था। तो थर्ड ODI जो नेदरलैंड के खिलाफ खेले थे उसमें 120 रन स्कोर किया था। तो काइल मेयर्स को आप उस लहजे से ट्राई कर सकते हैं। और अगर फर्स्ट बैटिंग वेस्ट इंडीज की आ गई तो आप बिल्कुल इनको ट्राई कर ही सकते हैं। और शादाब खान ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है। वेस्ट इंडीज के खिलाफ लास्ट जो चार बार बॉलिंग की उसमें दो बार टू प्लस विकेट्स हॉल है। और सेकेंड इनिंग्स में जब बॉलिंग करते हैं ना, मतलब पाकिस्तान जब सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग, मतलब यानी कि पहले बैटिंग करेगी सेकंड बॉलिंग करेगी, तो वहां पे इनको आप ट्राई जरूर करें, वो वहां पे आपको ज़्यादा बेहतर बॉलिंग फिगर्स दिखाते हैं। और बॉलर्स में अकील हुसैन, शाहीन शाह अफरीदी और हारिस रऊफ, ये तीन बॉलर्स को आप ट्राई आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं अकील हुसैन के लास्ट पांच इनिंग्स में बोलूँ तो एक बार विकेटलेस तो नहीं रहे, और लेकिन तीन मैच में, पिछले तीन मैच में आठ विकेट लिए हैं। जी हाँ, तीन मैच में आठ विकेट लिए अकील हुसैन ने। तो आप अकील हुसैन को प्लीज़ ट्राई आउट कीजिए। और, और बेहतरीन बात यह है कि विकेट्स के आपको पॉइंट्स तो फैंटेसी पॉइंट्स मिलेंगे ही, साथ में उसके साथ आपको ये फैंटेसी पॉइंट्स बैटिंग से भी देते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इनके रन्स भी आते हैं। अगर आपको मैं दिखाऊं यहाँ पे तो अकील हुसैन का जो यहाँ पे आप देखें, अकील हुसैन लास्ट एक चौंतीस का स्कोर भी इनका आया हुआ है। तो जब ज़रूरत पड़ती है टीम को, बहुत खतरे में रहती है, तो अकील हुसैन बैटिंग से भी आपको अच्छे पॉइंट स्कोर करके दे सकते हैं, इसलिए हमने अकील हुसैन को रखा। और शाहीन शाह अफरीदी, भाई साहब ये तो अलग ही लेवल में चल रहे हैं, इनका फॉर्म तो कुछ अलग ही लेवल में चलता है। लास्ट जो दो बॉलिंग इनिंग्स में दो दो बार विकेट बॉलिंग की है, उनमें दो विकेट चार विकेट ऐसे लिए हैं, तो छः विकेट लास्ट के दो मैचेस में इनके हैं। उसके बाद हारिस रॉफ, हारिस रॉफ के लास्ट के पांच बॉलिंग फिगर्स में बताऊं तो चार बार टू प्लस विकेट हॉल है, एक बार फोर विकेट भी और एक बार थ्री विकेट भी है। तो लास्ट पाँच मैच में ये कुल, अगर मेरी गणित मैथ्स हमारी मेरी सही है तो आठ तीन ग्यारह, लास्ट पाँच मैच में ग्यारह विकेट लिए हैं। इसलिए आप हारिस रॉफ को भी ट्राई कर, खासतौर से डेथ ओवर्स में तो विकेट्स निकालते ही काफ़ी पेस है इनके पास, डेथ ओवर्स में काफ़ी विकेट्स निकालते हैं, तो उस समय मारने जाती है वेस्ट इंडीज टीम, तो आपको फैंटेसी पॉइंट्स उसी से मिलेंगे, विकेट से। कोई प्लेयर अगर 50 रन दे के एक विकेट नहीं लिया या फिर एक विकेट लिया तो उससे आपको फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन कोई प्लेयर अगर 70 रन दे के पाँच या चार विकेट ले जाता है तो उससे फर्क पड़ता है। इसलिए हैरिस रॉफ आपके लिए उस टाइप के बॉलर हैं जो आपको आ, हो सकता है कि साठ रन दे दें लेकिन तीन चार विकेट भी निकालने का मादा रखते हैं। इसलिए हमने ये फैंटेसी इलेवन बनाई है, आप इसको ट्राई आउट कर सकते हैं। अगर कुछ चाहे तो आपके पर्सपेक्टिव से भी चेंजेस कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि एक चेंज तो हम ही बता रहे हैं आपको कि आप मोहम्मद रिजवान को ड्रॉप करके इमामुल हक को ट्राई आउट कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ चेंजेस आप और करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं बेझिझक, उसमें कोई संदेह की बात नहीं है। चलिए दोनों प्लेयर के, दोनों टीम के बीच में प्लेयर बैटल्स कैसे है, शे होप और शादाब खान। यहाँ पे आ, कुछ वैसा कुछ खास नहीं है, तैंतीस बॉल में इकतीस रन दो बार डिसमिस किया है। और बाबर आजम बनाम अल्जारी जोसेफ, अगर अल्जारी जोसेफ का देखो तो उनसठ गेंद में सत्तर रन बना दिया और एक बार डिसमिस किया है। कुछ खास नहीं है दोनों का टसल वैसा कुछ। और पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के जो करंट प्लेयर्स हैं एक दूसरे के अगेंस्ट उतना नहीं खेले हैं जो करंट प्लेयर्स हैं। हालांकि पाकिस्तान वेस्ट इंडीज क्रिकेट बहुत खेली आपस में, ओडीआईज भी काफ़ी खेली है, लेकिन जो करंट क्रॉप प्लेयर्स है उतना एक दूसरे के अगेंस्ट खेले नहीं, इसलिए प्लेयर बैटल्स उतने ज़्यादा है नहीं। तो आपको उतने प्लेयर बैटल्स हम अभी फिलहाल बता नहीं पा रहे, लेकिन जितना हमने आपको स्टैट्स दिया उतने काफ़ी होंगे आपके लिए टीम बनाने के लिए। तो आप प्लीज़ टीम उसी हिसाब से बनाइए। और चलते हैं अब इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी की तरफ। लो टू मीडियम रखिए, हेड टू हेड और स्मॉल लीग में ज़्यादा टीमें लगाइए, ग्रैंड लीग में रिस्क कम लीजिए, एक आध टीमें लगाइए आप अपने रिस्क एपेटाइट की तरफ से। जैसा हमने लिखा है, play the contest that suits you the most. जितनी आपकी बजट है, जितनी आपकी रिस्क एपेटाइट है, उसके अकॉर्डिंग ही आप कोई भी लीग, कोई भी फैंटेसी लीग खेलें। चलिए बात करते हैं अब टॉप फैंटेसी पिक्स की। टॉप फैंटेसी पिक्स चार नाम तो हमने आपको बता दिए। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, जिसके लिए आप बेसब्री से इंतजार करते हैं, जो आपको दो गुना या डेढ़ गुना पॉइंट्स दिलवाएंगे। अगर आप हेड टू हेड या स्मॉल लीग में देखें तो बाबर आजम, शे होप, ये तो एकदम पूरे सेफ पिक हो गए, इसमें आपको कोई झंझट की जगह नहीं है। और हेड टू हेड और स्मॉल लीग में ऐसे ही प्लेयर्स को चूज करना चाहिए जिसको आप एकदम सेफ मान सकें। ग्रैंड लीग में आप फखर जमान, काइल मेयर्स, इसके अलावा इमामुल हक को भी ट्राई आउट कर सकते हैं आप, और चाहें तो बाबर आजम को ग्रैंड लीग में भी ट्राई आउट कर लीजिए। आपके लिए चार ऑप्शंस हमने ग्रैंड लीग में बताए और head to head small league में बाबर आजम, शे होप, इसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी और अकील हुसैन को ट्राई कर सकते हैं। तो स्मॉल लीग और हेड टू हेड के लिए भी चार ऑप्शन दिए आपको मैंने और ग्रैंड लीग के लिए भी चार ऑप्शन आपको मैंने दिए हैं। आपको जो सूटेबल लगे आप पाँच छह टीमों में पाँच छह कॉम्बिनेशन ट्राई आउट कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ वीडियो में फिलहाल इतना ही था। आप जाने से पहले एक बार वापस से कहता हूं कि हमारी वेबसाइट है www.fantasygully.com, आप चेकआउट ज़रूर करें, <clears throat> माफ़ कीजिएगा, आप चेकआउट जरूर करें। यहाँ पे आपको सारे स्टैट, सारे प्लेयर बैटल सिर्फ इस मैच के नहीं, आपको वर्ल्ड ओवर जितना भी मैच चल रहा है, चाहे वाइटलिटी ब्लास्ट हो, चाहे ईसीएस हो, चाहे कोई भी इंटरनेशनल डोमेस्टिक लीग चल रहा हो, सबके आपको डेटा पॉइंट, सबको सबके आपको डिटेल्स, प्लेयर बैटल्स सब मिल जाएंगे अवेलेबल। आप प्लीज़ चेकआउट करना मत भूलिए। हमें हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो जरूर कीजिएगा ताकि हमारी जो है वार्तालाप जारी रहे। और हमारा एक ऐप है, जैसे मैंने कहा कि आपको सब कुछ फिंगर टिप्स पे ईजिली चाहिए, यूजर फ्रेंडलीनेस चाहिए, तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। Fantasy Gully का ऐप है, गूगल प्ले स्टोर पे available, please check it out. अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। मैं Raunak Kumar Kedia signing off from the Fantasy Gully show. Until the next time we meet.